नॉर्थ वेस्टन डेलवे के दोरा आज मजदूर दिवस की मौके पर जंडा रोहन का करीक्रम किया रहे हैं तो देखे के से पर ये special report North Western Railway Employees Union के तत्वधान में एक नई मजदूर दिवस पर जंडा रोहन सेमिनार आयजित हुआ है इसी अफसर पर रैली एवं सभा आयजित की गई तो यूनियन प्रांगन में यूनियन महामंतरी मुकेश माधुर ने जंडा रोहन भी गया है इस अफसर पर आयजित सेमिनार में मुक्यातिती पवन कुमार शुर्मा ने अपने विचार रखे उन्होंने कहा कि हम सभी को मिलजूर करके एक टीम की रूप में कारे करके भारतिय देल को सम्रद्धी एवं प्रगती के शुकर पर पहुचाना है यूनियन के महमंदरी मुकेश मातोर ने का कि देल कर्मचारियों के लिए 1986 से पूर का दौर संगर्श खथा फिर संगर्शों के एक साथ साथ सुविधाय और उपलब्ग्यां हासिल करने के दौर आये आज फिर कुने 1986 से पूर की परिस्तितिया उत्पन हो गए जबकि केंद्र सरकार श्रमिकों के हित की बजाय उद्योग पतिवै नियोकताओं के लिए हितों का ध्यान रखते हुए नीतिया बना रहा है केंद्र सरकार ट्रैड यूनियन को कमजोर करने की कारवाई कर रहा है तो उन्होंने यह भी कहाए कि चार लेबल पूर्ट के लागू होने के बाद में नियोकताओं के लिए श्रमिकों के शोशन का मार्ग प्रशस्त्र हो जाए फिलाल देश दुने की तमाम बड़ी कपरों के लिए ताही बन लेगी नियुसाइटिंगे साथ नमस्कार